मात्र ये एक चीज़ आज से ही भून कर खाना शुरू कर दीजिए, मात्र पंद्रह दिन के अंदर आपके शरीर में आपको अद्भुत फायदे देखने के लिए मिलेंगे। ये आपके शरीर के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। सीज़न में जब भी आती है आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें और आपको बहुत आसानी से बहुत ही कम दाम पर अपने आसपास मिल जाएगी। किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, चलिए डिटेल में जानते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, welcome back. मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक Naturopath. आज हम बात कर रहे हैं शकरकंद के बारे में, जिसे स्वीट पोटैटो के नाम से भी जाना जाता है। कुछ लोग ऐसे होंगे जो शकरकंद का नाम पहली बार सुन रहे होंगे, मार्केट में देखा जरूर होगा लेकिन कभी खाया नहीं होगा। सीजन में आने वाली जितनी भी सब्जियां होती हैं या फ्रूट्स होते हैं उनका इस्तेमाल हमें ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि वो हमारे शरीर के हिसाब से, हमारी प्रकृति के हिसाब से आती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा सर्दियों का मौसम शुरू होते ही शकरकंद आता है। रीज़न क्या है इसके आने का, ये भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी और क्यों आपको खाना चाहिए, कितना फ़ायदेमंद है, किस किस समस्या के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरा डिटेल में आपके साथ शेयर करूंगी। शकरकंद जो होती है वो पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें भरपूर मात्रा में ऐसे मिनरल्स, विटामिन्स पाए जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए सर्दियों के समय में बहुत ज़रूरी हैं। इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है, विटामिन बी पाया जाता है, विटामिन सी पाया जाता है, कैल्शियम होता है, आयरन होता है, पोटेशियम पाया जाता है। ऊर्जा बहुत अधिक होती है, आपके शरीर की थकान, कमजोरी को दूर करने का काम करती है। इसमें थायमिन पाया जाता है, कैरोटेनॉइड्स पाए जाते हैं, हड्डियों को मजबूती देने का काम करती है और भी इसमें ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं जिसकी लिस्ट यहाँ स्क्रीन पर आप आसानी से देख सकते हैं। शकरकंद डायबिटीज में भी काफी फायदेमंद होती है। आप इसे भून कर या उबाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका डायबिटीज बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। डायबिटीज़ में खाने के लिए इसलिए सलाह दी जाती है क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपके ब्लड शुगर लेवल को मेंटेन करने का काम करते हैं। शकरकंद जो होती है ये वसा कोशिकाओं को बॉडी के अंदर बढ़ने से रोकती है, जिसकी वजह से आपको बहुत कम भूख लगती है। यानी कि मान लीजिए एक कटोरी अगर आपने जो है भुनी हुई शकरकंद या उबली हुई शकरकंद खा ली है तो इससे लंबे समय तक आपका पेट भरा रहता है। रीज़न है इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर होता है, जिसकी वजह से बार बार आपको भूख नहीं लगती है, आपका पेट लंबे समय तक भरा रहता है, आप ओवर ईटिंग करने से बचते हैं, जिसकी वजह से आपका वजन भी नियंत्रित रहता है। क्योंकि शकरकंद में अच्छी मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, इसीलिए ये आपके हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने का काम करती है। तो अगर आपको हाई बीपी की समस्या है तो ऐसे में आपको शकरकंद को मौसम में ज़रूर खाना चाहिए। ये आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करेगी, साथ ही साथ आपके माइंड के स्ट्रेस को कम करने का भी काम करती है, आपके तनाव को दूर करती है और आपको एक बेहतर नींद लाने में मदद करती है। क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फॉलेट, कॉपर और मैग्नीशियम पाया जाता है और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं, इसीलिए ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छी होती है। जब आप इसको कंज्यूम करते हैं तो इससे स्किन की झुर्रियाँ, झाइयाँ दूर होती हैं, पिगमेंटेशन दूर होता है तो स्किन पर ग्लो आता है, खून साफ होता है। शरीर में अगर खून नहीं बन रहा है तो नया खून बनाने में भी ये आपको काफ़ी मदद करती है। इसमें मौजूद विटामिन सी जो होता है ये बॉडी के अंदर कोलेजन की मात्रा को बढ़ाता है, जिससे आप लंबे समय तक जवान देख सकते हैं, आपके चेहरे पर बुढ़ापा नहीं आता है। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है, जिसकी वजह से बॉडी के अंदर एनर्जी बनी रहती है। ये नई ब्लड सेल्स को बनाने का काम करती है, नई कोशिकाओं को बनाने का काम करती है। आपकी थकान को, कमजोरी को, पुराने समय से अगर आपको हड्डियों का बुखार है तो उसको दूर करने के लिए भी आपके शरीर के लिए शकरकंद बहुत फायदेमंद होती है। शकरकंद की तासीर गर्म होती है, इसीलिए इसे सर्दियों के मौसम में खाना आपके शरीर को फायदा देता है। ये आपको ठंडक से बचा करके रखती है, इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाती है, जिसकी वजह से आपको सर्दी, खांसी और जुकाम से भी बचाव होता है। इसमें भरपूर मात्रा में बीटा कैरोटीन और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं, विटामिन ए पाया जाता है। इसके लिए ये आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होती है। तो जब सर्दियों के मौसम में ये सीजन में आती है तो तीन चार महीने इसका भरपूर मात्रा में सेवन करें, आपके शरीर को लाभ मिलते हैं। इसके अलावा जो भी बहुत लंबे समय से ये देख रहे हैं कि उनके शरीर में कमज़ोरी है, वज़न नहीं बढ़ रहा है, वज़न इन द सेंस उनके खाया पिया लगता नहीं है, तो ऐसे में भी आपको शकरकंद का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ये आपके शरीर से जितनी भी आपके शरीर में डेड सेल्स हैं उनको एक्टिवेट करने का काम करती है, जिससे खाया पिया बॉडी के अंदर लगने लगता है। शकरकंद में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, इसीलिए ये आंतों को साफ करने का काम भी करती है। तो अगर आपको बहुत लंबे समय से कब्ज की समस्या है या फिर आपको बवासीर की समस्या है तो ऐसे में शकरकंद का सेवन जरूर करें। इससे आपकी आंतें साफ होती हैं और कब्जियत दूर होती है। ये शरीर को डिटॉक्स करने के लिए भी अच्छी होती है। अगर आप बहुत लंबे समय से लीवर को मजबूत करना चाह रहे हैं या अपने शरीर के अंदर किडनी के किस तरह के इन्फेक्शन से परेशान हैं तो ऐसे में भी शकरकंद का सेवन करने से दोनों को डिटॉक्स करने में आपको काफ़ी मदद मिलती है। ये आपके यूरिन इन्फेक्शन की समस्या को भी दूर करती है। शकरकंद में भरपूर मात्रा में ऐसे विटामिन पाए जाते हैं जो बॉडी को डिहाइड्रेशन से बचाते हैं। आपने देखा होगा अक्सर सर्दियों में हमें क्या है, प्यास कम लगती है तो हम पानी कम पीते हैं, इससे बॉडी के अंदर जो है डिहाइड्रेशन हो जाता है, बॉडी रूखी रूखी हो जाती है, स्किन ड्राई हो जाती है। तो ऐसे में सर्दियों के मौसम में शकरकंद आती है। जब आप इसका सेवन करते हैं तो इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो कि आपको ज़्यादा पानी पीने में मदद करता है। दूसरा, इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन होते हैं, फाइबर होता है जो कि बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद करता है और इसके अलावा बॉडी में डिहाइड्रेशन नहीं होने देता, जिससे आपको जो है अगर आप कम पानी भी पी रही हैं तो बॉडी रूखी नहीं होती है, पानी की कमी शरीर में नहीं होती है। तो इसलिए जब भी सर्दियों के मौसम में शकरकंद आती है आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। उबाल कर खाएं या भून कर, ये आप पर डिपेंड करता है। हालांकि पुराने तरीके से जैसे हम बचपन में खाते थे, चूल्हे में भून कर खाना, ये आपके शरीर के लिए ज़्यादा फायदेमंद रहता है। रीज़न है, जब आप शकरकंद को अच्छे से धुलकर पानी से भून कर खाते हैं तो इसके छिलके को भी कंज्यूम करते हैं, जिसमें काफ़ी अधिक मात्रा में फाइबर होता है।
तो अगर आप भूनकर खाते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, नहीं खाते हैं तो आप इसे उबाल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसके पराठे बना करके ले सकते हैं, आप इसे सैलेड बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसका सूप बना करके ले सकते हैं, आप इसको जो है ऐसे ही उबाल कर खा सकते हैं, भून कर खा सकते हैं। लेकिन आपको बता दूं कि बहुत अधिक मात्रा में इसका सेवन करना भी आपके शरीर के लिए फ़ायदेमंद नहीं रहता है, या सुबह खाली पेट खाना भी आपके शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। अगर आप सुबह के समय में खाली पेट इसका इस्तेमाल करते हैं तो ऐसे में ये गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स को बढ़ा देती है, पेट में गैस, एसिडिटी या ब्लॉटिंग की दिक्कत कर सकती है। अगर बहुत अधिक मात्रा में लेते हैं तो इससे आपको डायरिया की समस्या भी हो सकती है और पेट में दर्द या मरोड़ जैसा भी महसूस हो सकता है। अगर आपको डायबिटीज़ है और आप ऑलरेडी दवाइयाँ ले रहे हैं तो ऐसे में भी इसका सेवन अपने डॉक्टर से पूछ कर करें, क्योंकि ये स्वाद में मीठी होती है, इसलिए कई बार हालांकि जो नेचुरल चीज़ें होती हैं उनकी शुगर आपको नुकसान नहीं देती है, लेकिन फिर भी अगर आप दवाइयों पर हैं तो पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। लेकिन आपको एक चीज़ ज़रूर बोलूँगी कि इसे जो है किसी भी नमक के साथ इस्तेमाल कम से कम करें, इसे नेचुरल फॉर्म में लें, तभी आपके शरीर के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। कोई भी सब्ज़ी हो, फल हो, अगर उन्हें नेचुरल फॉर्म में खाया जाता है तो इसके पूरे विटामिन्स, पूरे पोषक तत्व हमारे शरीर को मिलते हैं। मैं तो हमेशा यही कोशिश करती हूँ ऐसी जानकारी आपके साथ शेयर करूँ जो भी सीज़न की फल हैं, सब्जियाँ हैं, ताकि आप प्रेरित हों उन्हें खाने के लिए, उनके बेनिफिट्स आप ले सकें। क्योंकि सीज़न में जो भी चीज़ें आती हैं वो हमारे बेनिफिट्स के लिए होती हैं, आकर के मार्केट में चली जाती हैं, उसके गुण पता नहीं है, इसलिए हम कंज्यूम नहीं कर पाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें और इसे सभी के साथ शेयर करें। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना खूब ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.